हाय, मेरा नाम है sunny और आप देख रहे हो electrical boy Sunny YouTube channel. अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आ रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज की वीडियो में मैं जो बात करने वाला हूँ, आज की वीडियो में मैं ugeac form के बारे में बात करूँगा कि कैसे फिलअप करते हैं। तो how to fill up Bihar ugeac form, चलो देखते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम आ जाते हैं आ, इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे ugeac के, ठीक है। BCEC खोल करके आप डायरेक्ट ugeac online कर सकते हो। फिर यहाँ पर आप देखोगे सबसे पहले आपको ना जेईई मेंस का जो एप्लीकेशन नंबर है वो डालना है आपको, ठीक है। एप्लीकेशन नंबर डाल के वेरीफाई पे क्लिक करोगे। वेरीफाई पे क्लिक करते ही आ, आपको डेट ऑफ बर्थ डालना पड़ेगा, फिर वेरीफाई होगा। उसके बाद आप मोबाइल नंबर डालोगे, ठीक है, मोबाइल नंबर वेरीफाई करोगे। फिर आप ईमेल आईडी वेरीफाई करोगे। लिसन लिसन लिसन, एक बात, आपको जो ईमेल आईडी आपने जेईई मेंस में दिया था सेम ईमेल आईडी देना है। आप मोबाइल नंबर भी जो जेईई मेंस में दिया था वो दे सकते हो, ठीक है। उसके बाद सबसे बड़ी बात आपको एक बात बता दूं कि जैसे ही आप वेरीफाई करोगे यहाँ पे आप अपना जेईई मेंस का एप्लीकेशन नंबर, तो ऑटोमेटिकली फिलअप हो जाएगा फॉर्म, ठीक है। ऑटोमेटिकली फॉर्म फिलअप हो जाएंगे और आपके नाम वगैरह सब कुछ आ जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हो कि वेरिफिकेशन करने के बाद आप देखो मैंने मोबाइल वेरीफाई किया, यहाँ पे ग्रीन हो गया जैसे ही करोगे आप। उसके बाद मैंने ईमेल आईडी डाला और फिर सेंड किया, फिर ईमेल वेरीफाई करूँगा, ये भी ग्रीन हो जाएगा। और जैसे ही ग्रीन होगा उसके बाद मैं एक न्यू पासवर्ड आप कुछ भी चूज़ कर सकते हो जिसमें लेटर होना चाहिए और एक स्पेशल कैरेक्टर जैसे एट the rate और नंबर यूज़ करना है आपको, ओके। और फिर कंफर्म पासवर्ड आपको रखना है। फिर आपको आधार कार्ड देना है, ये कंपलसरी नहीं है, आपके पास है तो दे सकते हो, नहीं तो नहीं, लेकिन मेरे ख्याल से दे देना चाहिए। आधार नंबर दोगे, फिर एक सिक्योरिटी क्वेश्चन आएगा, जैसे कुछ भी आपका चाइल्डहुड नेम क्या है, आपका फेवरेट टीचर कौन सा है, तो कुछ भी चूज़ कर लो, आप कर सकते हो, ठीक है। और उसको करने के बाद आप जाओगे नीचे एक कैप्चा होगा, उस कैप्चा को आप जा करके जो होगा वर्ड में वन टू थ्री फोर ऐसे करके पाँच छः डिजिट का होगा, उसे करके सबमिट करोगे। और हाँ, अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे लाइव, मैं अभी ईमेल आईडी वगैरह भी कर रहा हूँ, यहाँ पे देख लो, मोबाइल नंबर वेरीफाई तो हो गया। अब मैं ईमेल आईडी वेरीफाई करता हूँ, ठीक है। थोड़ा आने में टाइम लग रहा था because मैं सिस्टम में कर रहा था, मैं दूसरे का फॉर्म फिलअप कर रहा हूँ स्टूडेंट का, तो उसको मैं फ़ोन किया हूँ कि भाई अपना ईमेल आईडी वो बताओ, पासवर्ड आया या नहीं आया, ठीक है। तो वो बच्चा अभी करेगा, तो इसलिए फॉर्म थोड़ा सा स्लो है यहाँ पे। Don't worry, आप वीडियो को एकदम लास्ट तक देखना, टोटल वीडियो आपको पूरा कंप्लीटली देखना है, पेमेंट तक है इसमें। और इसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बातें जो आपको आ, आपको रखना है वो चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको ना अपना फ़ोटो रखना है, सिग्नेचर हिंदी और इंग्लिश में, ये तीन चीज़ आपको अपलोड करना है, ओके। तो आप यहाँ पे देख सकते हो मेरा ईमेल आईडी भी वेरीफाई हो चुका है। अब मैं पासवर्ड यहाँ पे लगा रहा हूँ। मैं ब्लर इसलिए किया हूँ क्योंकि ये किसी की पर्सनल डेटा है, इसलिए मैं उसे पब्लिक नहीं करना चाहता हूँ, इसलिए ये आपको ऐसा दिख रहा है, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो, जैसे ही मैंने यहाँ पासवर्ड यहाँ पे दिया, ठीक है, ईमेल आईडी वगैरह वेरीफाई हो चुका है। अब मैं यहाँ पे आधार नंबर डाल रहा हूँ, फिर सिक्योरिटी क्वेश्चन, और फिर यहाँ पे आप ओके क्लिक करोगे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आपको ना एक कंफर्मेशन के लिए एक स्क्रीन पे दिखेगा, अभी आप देखना, ठीक है, स्क्रीन पे दिखेगा, उससे आप कंफर्म करोगे कि आपका क्या क्या सही है। पहले कंफर्म करने से पहले एक बार चेक कर लें कि आपने जो भी डिटेल्स डाला है वो सही है या रॉन्ग है, ठीक है। आप यहाँ पे अभी देखोगे, अभी जैसे आपको दिखेगा स्क्रीन पे, वेट वेट वेट, ओके। और दूसरी बात, आप अगर अपने से फॉर्म फिलअप कर रहे हो तो फ़ोटो की जो साइजिंग है ना यार, बहुत मैटर करेगा। मेरे को वही करने में ना बहुत टाइम लग गया। आप जो भी हो प्लीज़ कैफ़े से जाके करवाना, क्योंकि कैफ़े वाले आपके ना फटाफट कर देंगे, वो हमेशा करते रहते हैं प्रैक्टिस में, ठीक है। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कैफ़े से करवाना, ठीक है, because आप करोगे तो आप रिसाइजिंग नहीं कर पाओगे। फ़ोटो का रिसाइजिंग करना है, सबसे बड़ी बात है कि फ़ोटो हंड्रेड के बी के अंदर होना चाहिए, ठीक है, और थ्री के बी से बड़ा होना चाहिए साइजिंग में। उसके बाद उसका विद और हाइट, ठीक है, दोनों रख और अलग अलग डायमेंशन में, वो भी आपको देखना पड़ेगा। तो ये है, ठीक है। और मैंने जस्ट इसलिए मेरे को लेट हुआ because ना मेरे को दो तीन घंटे लग गए आज, ठीक है, बहुत टाइम लग गया फॉर्म फिलअप करने में, because मेरे पास डेटा वो बार बार फ़ोन करना पड़ रहा था उनको, इसलिए। तो ये देख लो, यही है, प्लीज़ वेरीफाई। इसके बाद ही आप कंफर्म करना, जो ऑरेंज कलर के नीचे में दिख रहे हैं वो कंफर्म का बटन है। पहले आप चेक कर लोगे अपना नाम, name of counselling, JEE mains application number, candidate name, date of birth देखोगे, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी जरूर देखना, ईमेल आईडी वेरी केयरफुली। उसके बाद जैसे ही आप कंफर्म करोगे तो इस टाइप से आ जाएगा, Registration सक्सेसफुल। आप यहाँ से फिर से लॉगिन करोगे आईडी और पासवर्ड डाल के, यहाँ पे आ जाओगे ईमेल आईडी पासवर्ड पे, आप यहाँ पे डालोगे जो आपने पासवर्ड डाला और ईमेल आईडी, ठीक है। उसके बाद कैप्चा नीचे डालोगे, उसके बाद साइनिंग इन करोगे। ये मैं ईमेल आईडी यहाँ पे डाल रहा हूँ, ठीक है, आप लोग देख रहे हो। आ, हाँ, थोड़ा स्लो है, डोंट वरी, ठीक है, लेकिन आप लोग भी आराम आराम से केयरफुली करना प्लीज़। ईमेल आईडी जो भी आप चूज़ करोगे ना, वो ऐसा ईमेल आईडी रखना कि जो भूलो नहीं आप, प्लीज़ कोई गलत ईमेल आईडी मत डालना। देखो जैसे ही वहाँ पे लॉगिन करोगे तो इस टाइप से इंटरफेरेंस आपको दिखेंगे डिस्प्ले पे। फिर आपको क्या करना है, यहाँ सेकेंडरी मतलब क्लास टेंथ का आपको डालना है। जैसे देखो मैंने यहाँ पे स्कूल्स नेम, बोर्ड नेम कौन सा है, पासिंग ईयर क्या है, पासिंग ईयर स्टेटस क्या है, पास्ड है, आ, कौन सा कितना परसेंटेज है, या सीजीपीए दोनों डाल सकते हो। सीबीएसई वाला सीजीपीए डालेंगे और, और जो भी बोर्ड है उनका परसेंटेज में। फिर आप यहाँ पे मार्क्स ऑब्टेंड कितना आया, इस जैसे इस बच्चे को 433 आया था 500 में, ठीक है, तो 86% इसका बना। उसके नीचे आया वो सेलेक्ट, देखो जस्ट नीचे में एक सेलेक्ट बटन है, ठीक है, उस सेलेक्ट को क्लिक करोगे, यहाँ पे डिप्लोमा वाले बच्चे भी कर सकते हैं और ट्वेल्थ वाले बच्चे भी कर सकते हैं, ठीक है। मैंने ट्वेल्थ का फिलअप कर रहा हूँ, जो भी डिप्लोमा से जेईई मेंस दिए वो भी यहाँ पे डाल सकते हैं, डिप्लोमा के बेसिस पे कर सकते हैं, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे ट्वेल्थ का मार्क्स डालने में बहुत इंपॉर्टेंट है। आप देखोगे यहाँ पे कि मैं पहले स्कूल्स का नाम लिखूंगा, जो भी स्कूल्स कॉलेज से पास आउट हुआ है बच्चा, फिर कौन से बोर्ड से पास आउट हुआ, पासिंग ईयर क्या है, स्टेटस क्या पास है या अपियरिंग, ये दिख रहा जाता है यहाँ पे पास ही है ये बच्चा, ठीक है। उसके बाद सेलेक्ट परसेंटेज या C G P A, C B S E वाले जो भी आपका सी जी पी ए में आप सी जी पी ए चूज़ कर सकते हो, डोंट वरी, ठीक है। उसके बाद आप देखोगे यहाँ पे मार्क मार्क्स और टोटल यहाँ पे नहीं दिख रहा है ट्वेल्थ में, वो आप नीचे फिलअप करोगे, देखो please fill up subject details नीचे करोगे तो ऊपर में जो आपका है ना परसेंटेज ऑटोमेटिक बन के आएगा। तो आपको यहाँ पे टेंशन नहीं लेना, आपका जो भी हंड्रेड मार्क्स का इंग्लिश है ना, मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है आपको बता रहा हूँ, हंड्रेड मार्क्स की इंग्लिश जो है उसी का आपको मार्क्स यहाँ पे डालना है। नीचे में आपको दिख रहा होगा इंग्लिश, ठीक है। मार्क्स ऑब्टेंड आपका हंड्रेड मार्क्स में कितना आया होगा, वो डेढ़ सौ इंग्लिश मत डालना please, I request to all of you, डेढ़ सौ इंग्लिश नहीं डाला जाएगा, हंड्रेड मार्क्स की इंग्लिश डाली जाएगी यहाँ पे, ठीक है। हंड्रेड मार्क्स में आपको कितना आया है, ठीक है, ये याद रखना। ये परसेंटेज हो गया। अब नीचे मैं आऊँगा, ठीक है, यहाँ पे देखो अभी डिटेल्स नहीं है। अब जैसे नीचे फिलअप करूँगा और ऊपर में ऑटोमेटिकली आएगा। देखो इंग्लिश में जैसे इसका है सेवेंटी टू मार्क्स है इस बंदे को, तो मैं डालूंगा आउट ऑफ हंड्रेड में। आप खुद देखना, मैं डेढ़ सौ नहीं करने वाला हूँ यहाँ पे, यहाँ पे ओनली हंड्रेड रखने वाला हूँ, ठीक है। ये देखो मैंने फिलअप कर दिया हंड्रेड फिजिक्स केमिस्ट्री, ऊपर में देखो ऑटोमेटिकली sixty five point six seven percentage आया। आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे आपका जो है हिंदी का मार्क्स नहीं जुटेगा और पचास नंबर इंग्लिश का जिसका भी डेढ़ सौ होता है नहीं जुड़ेगा, या एक सौ हिंदी का वो नहीं जुड़ेगा। उसके बाद आप यहाँ पे सबमिट एंड कंटिन्यू करोगे। अगर आपको कुछ एडिट करना है तो आप बैक और एडिट रेड कलर में दिख रहे हो वहाँ पे जाके, ठीक है। मैं सबमिट कर दिया क्योंकि मेरा सारा कुछ ठीक है। सबमिट करते ही आप यहाँ पे आओगे, ठीक है, और यहाँ पे आप एक बार पूरा केयरफुली चेकअप करोगे जो जो आपने फिलअप किया, ये आपका देखो क्लैरिफाई करोगे नीचे में, उसके बाद फिर नेक्स्ट पेमेंट के लिए आप जाओगे। बस इतना ही है इस फॉर्म में, इतना ही करना है आपको। आप खुद देख सकते हो मैं इस बच्चे का फॉर्म फिलअप किया हूँ, ठीक है। ये आपको हिंदी इंग्लिश सिग्नेचर अपलोड करना है। इसके बाद नीचे clarify that the above statement is true जो भी है, ठीक है, रिस्पॉन्सिबल मैं हूँ जो भी है इस बंदे का, ठीक है। आप यहाँ पर से देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपको एक केयरफुली चेकअप कर लेना है कि ये क्या क्या मैंने फिलअप किया। अगर कुछ भी प्रॉब्लम है तो आप नीचे में आओगे, बटन दिया हुआ है back and edit, red colour की बटन है नीचे में, आप देख सकते हो लेफ्ट साइड में, वहाँ से आप चेंज कर सकते हो। प्लीज़ क्लैरिफाई करने के पहले अभी आपको एक बार और कंफर्मेशन यहाँ पे मिलने वाला है, तो so please be fill up be carefully, please आपको केयरफुल्ली यहाँ पे फिलअप करना है। और हाँ, सबसे बड़ी चीज़ मैंने स्टार्टिंग में बताना भूल गया आपको, यहाँ पे कैटेगरी आप अगर जनरल थे वहाँ पे, अगर आप ई डब्ल्यू एस हो तो यहाँ पे ई डब्ल्यू एस डाल सकते हो, चूज़ कर सकते हो। दूसरी यहाँ पे ओ बी सी हो तो ओ बी सी दे सकते हो। जो भी आप कास्ट हो, E B C, B C, E W S, वो यहाँ पे दोगे, चाहे आपने जेईई मेंस में डाला हो या नहीं डाला हो, डजेंट मैटर, आप यहाँ पे डालोगे। मैंने इस बच्चे का जेईई मेंस में जनरल था ओनली, लेकिन वो ई डब्ल्यू एस में है, इन्होंने सर्टिफिकेट बनवाया और मैं इसका ई डाल दिया हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप लोग भी डाल सकते हो, ये बातें याद रखना प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, ठीक है। आपका ये बिग कन्फ्यूज़न था। तो और एक चीज़ देख लो, मैंने इसके फ़ोटो में सिग्नेचर और डेट नहीं दिया है, कोई मतलब नहीं, इन्होंने जेईई मेंस में नहीं दिया था तो यहाँ पर भी नहीं दिया, जिन्होंने दिया है वो देंगे। और एक बात और बता दूँ, आपने जेईई मेंस में जो भी फ़ोटो दिया है कोई मतलब नहीं है, आप कोई भी फ़ोटो यहाँ पर डाल सकते हो, ठीक है। लेकिन मैं यही बोलूँगा कि कोई प्रॉब्लम ना हो, इसलिए आप जेईई मेंस में जो फोटो डाले हो वैसा ही फोटो यहाँ पे दे दो, ठीक है। डेट रहे ना रहे, अगर जेईई मेंस में डेट दियो तो डेट देना, नहीं दियो तो नहीं देना, और नहीं भी दोगे तो चलेगा। जैसे देख सकते हो कंफर्मेशन के लिए मैंने इसमें डेट और नेम नहीं दिया इसके फोटो के ऊपर, आप खुद श्योर हो जाओ, इसको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, इसको एडमिशन मिलेगा। उसके बाद अभी आप देखोगे यहाँ पे जैसे ही आप मैं प्रोसीड टू पेमेंट करूँगा, देखो बैक टू एडिट है ना, इस पे जाकर के आप बैक करके एडिट कर सकते हो, लेकिन मैं प्रोसीड टू पेमेंट अब करूँगा। देखो जैसे करोगे यहाँ पे आएगा dear candidate below candidate please check all, ठीक है। मैंने किया और क्लिक, उसके बाद देखो यहाँ पे डायरेक्ट पेमेंट का ये खुल गया। आप कौन से मेथड से करना चाहते हो, credit card, debit card, wallet है, भीम यूपीआई है, नेट बैंकिंग है, रुपे कार्ड। तो मैं यहाँ पे भीम यूपीआई से करता हूँ, जो भी फ़ोनपे वगैरह यूपीआई होता है मैं उनसे करूँगा। और आप देखो कि जैसे ही मैं क्लिक करूँगा यहाँ पे एक बारकोड जनरेट हो जाएगा, ठीक है। देखो मैं जैसे ही क्लिक करूँगा ना एक बारकोड जनरेट होगा। अब भीम यूपीआई पे मैंने क्लिक किया, यहाँ पे एक और ऑप्शन है, देखो भीम यूपीआई बीओबी, इस पर क्लिक करोगे तब नीचे आओगे। फॉर्म का पैसा जो लग रहा है ट्वेल्व हंड्रेड लग रहा है, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। तो ये देखो बीओबी पे क्लिक किया, पे नौ बारह सौ पाँच रुपये लगा, ये पाँच रुपया मेरे को चार्जेस लग रहा है, फाइव पॉइंट नाइन मतलब छः रुपये के आसपास वो मेरे चार्जेस लग रहा है, यूपीआई चार्जेस, ठीक है। तो बारह सौ ही फॉर्म का दाम है, मतलब फ़ी है ओनली, ठीक है। तो ये देख सकते हो यार कितनी मेहनत से आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। बहुत टाइम लगा है यार इसके लिए यार, लिटरली बहुत एडिटिंग किया हूँ। देखो ऐसा बारकोड जनरेट हो जाएगा और ये बारकोड को आप स्कैन करोगे फ़ोन पे या गूगल पे से जा करके स्कैन करोगे और गूगल पे पे पेमेंट कर दोगे। जैसे ही पेमेंट करोगे ये ऑटोमेटिकली रिफ्रेश हो जाएगा। आप देखो पाँच मिनट का आपको टाइम मिलता है, पाँच मिनट पचास सेकेंड का मिला था, ठीक है। तो फाइव मिनट फोर्टी फोर सेकेंड हो रहे हैं, आप खुद देख सकते हो यहाँ पे। और जैसे ही मैं अपना फ़ोन पे पे अभी स्कैन करूँगा इसको, देखना अभी कैसा होता है। पेमेंट करोगे, पेमेंट करने के बाद एक पीडीएफ आएगा जो पार्ट ए और पार्ट बी जो मांग रहा था ना, आप लोग देखोगे डॉक्यूमेंट्स में, तो यहाँ से ही डाउनलोड होगा। जैसे ही पेमेंट करोगे तभी पार्ट ए और पार्ट बी डाउनलोड करोगे और उसका ना आप लोगों को तीन तीन कॉपी बना के रखना है। पार्ट ए का तीन कॉपी फोटो स्टेट निकालना है प्रिंट करके, और तीन पार्ट बी का निकालना है। तो ये देखो जैसे मैंने पेमेंट कर दिया, ये देखो ऑटोमेटिकली होने लगा। और अभी देखो क्या आएगा, जैसे ही मैं करूँगा आपका फिर से फॉर्म खुलेगा और डाउनलोड करने के लिए ऑप्शन आ जाएगा। ये देखो आ गया ना application form hard copy. Last में देखो क्या लिखा हुआ है, एप्लीकेशन फॉर्म हार्ड कॉपी, उस पर क्लिक करोगे। जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे आपका डाउनलोड हो जाएगा फाइल। यस, जैसे मैंने क्लिक किया ये देखो फाइल डाउनलोड हो गया ऊपर में। अब यहाँ पे आप देख सकते हो फाइल को ओपन करके ऐसा कुछ खुलेगा, इसमें पार्ट ए पार्ट बी सारा कुछ आएगा। ये देखो पार्ट ए दिखा, डायरेक्ट पार्ट ए, ठीक है, डायरेक्ट पार्ट ए आपको दिख गया होगा, ठीक है। अब पार्ट बी ये नीचे, दिख गया, और फिर नीचे आपको पूरा दिखेगा, ठीक है। इसमें यही है कि first counselling, second counselling, mop up round, पूरा डिटेल्स है इसमें। तो आप लोग इस टाइप से फॉर्म फिलअप करोगे, कोई भी प्रॉब्लम कोई भी इशू आप कमेंट करके पूछ लेना, ठीक है, रिस्क मत लेना। हाँ, कैटेगरी आपको बोल दिया हूँ, आप यहाँ पे जो भी हो रियल में वो देना, जो जेईई मेंस में दिया है गलती से वहाँ पे जो भी दिया है यहाँ पे ठीक कर सकते हैं। कोई डीक्यू कोटा है, पीडब्ल्यूडी है, वहाँ पे नहीं दिया है, यहाँ पे दे सकता है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। ये सब बातें याद रखना। और हाँ, एक सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है, आप लोगों से स्टार्टिंग में ही फॉर्म में पूछा जाएगा कि annual income is your parents annual income is less than eight lakh, क्योंकि उसको ना ये मत सोचना कि मोर देन, सब लोग नो नो कर देंगे, लेकिन आपको यस करना है, वहाँ पे आपको यस करना है, जिसका भी लेस देन हो उसको केयरफुली पढ़ना। मैं बता रहा हूँ, वहाँ पे बहुत सारे बच्चे पिछले साल भी मिस्टेक्स किए थे, इस बार भी मिस्टेक्स करोगे आप लोग, ठीक है। तो ये याद रखना कि योर फैमिली इनकम, फादर या mother income is less than है, वहाँ पे मोर देन नहीं है, लेस देन एट लाख, तो आपको यस करना है वहाँ पे जा करके स्टार्टिंग में ही जब आप फॉर्म फिलअप करोगे। तो थैंक यू सो मच, ऐसा ही होगा। फिर यहाँ से लॉग आउट कर दो और उसका प्रिंट आउट निकाल के रख लेना। Thank you so much to all of you video को पूरा वॉच करने के लिए। अब आप।